जय हिंद साथियों, एक बार फिर आ गए हैं टोपी वाले भाई, जो कि जीके ट्रिक लेकर आए हैं। देखेंगे इसमें हम भारत की प्रमुख झील, एक बार देखेंगे आपको याद हो जाएगा। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर जम्मू कश्मीर में कौन कौन सी झील है, तो जम्मू कश्मीर में कौन कौन सी झील है? सबसे पहले कौन है? अनंत नाग, बैरी नाग, शेष नाग, बिशनसर झील, मानस झील, डल झील और बुलर झील। तो इसको कैसे याद करेंगे? तो इन झीलों को याद करने के लिए चलते हैं जम्मू कश्मीर में, जो कि हम देखेंगे वहां पर आप देखे होंगे बहुत सुंदर सा शहर है और वहां पर चंदन का वृक्ष होता है और चंदन के वृक्ष पर नाग नागिन होते हैं। तो नाग नागिन कहाँ पर होते हैं? जम्मू कश्मीर में। अतः कह सकते हैं कि जहां भी किसी में नाग लगा रहेगा, नागिन लगा रहेगा, तो वो जम्मू कश्मीर की झील होगी। जैसे लिखा है अनंत नाग, क्या लिखा है? नाग लिखा है, तो कहाँ का है? जम्मू कश्मीर का। बैरी नाग जम्मू कश्मीर का, शेष नाग जम्मू कश्मीर का। आगे है बिशनसर झील, मतलब बिशन माने क्या होता है? विष, विष होता है ना भाई, तो नाग नागिन का क्या होता है? विष। तो विष से हम याद कर सकते हैं बिशनसर झील जो है आपके जम्मू कश्मीर में है। ठीक है, इतना याद हो गया, कोई दिक्कत किसी बच्चे को नहीं दिक्कत है। अब जानते होंगे जम्मू कश्मीर में सुंदर सुंदर परी होती हैं, ठीक है, तो सब वहां पर डल माने क्या कहते हैं, डालने के लिए बेताब रहते हैं, डल डल डल, ठीक है, डालने के लिए बम डाल देते हैं, कभी कभी देखे होंगे, ठीक है। तो ये हो गया डल झील। यहाँ लिखा है बुलर झील, मतलब कि बुलर मैंने कह सकते हैं गुलर, गुलर भी अच्छा होता है, वहां भी मिलता है देखने को। या कह सकते हैं यहाँ पर ल जो दिख रहा है एकरा को काट देंगे, ल मन्ने एल लग गए, वही वाला ल है, इसको काट देंगे, जो बचा है ये सुंदर सुंदर चीजें आपको देखने को मिलती हैं जम्मू कश्मीर में, ठीक है। और सब डालने के लिए बेताब रहते हैं, ऐसे याद कर सकते हैं, सिंपल है, ऐसे याद कर सकते हैं। या तो कर सकते हैं बुलर माने गुलर, और गुलर का जो चीज होता है, पेड़ होता है, जम्मू कश्मीर में अधिक देखने को मिलता है, ठीक है, ये हो गया। आगे है मानस बल झील, मानस बल झील, तो यहाँ पर देखे होंगे सब जो है माँ नश करते रहते हैं, नस को काट देते हैं सबके, ठीक है, पकड़ते हैं आदमी के नस को काट देते हैं, खत्म हो जाता है जम्मू कश्मीर में। माँ नस मार के नस को काट देते हैं भैया जम्मू कश्मीर में। तो कह सकते हैं सब झीलें जो है जम्मू कश्मीर की हैं, ऐसे याद कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। जो लिखा है बुलर माने कह सकते हैं गुलर, और गुलर का फूल देखे होंगे, गुलर का फल जो होता है गोल गोल लाल लाल होता है और बड़ा मीठा होता है। तो कह सकते हैं कि बुलर झील मीठे पानी की सबसे बड़ी झील है भारत की।
किसकी? भारत की। तो बुलर माने गुलर, ठीक है, याद रहेगा, कोई दिक्कत किसी बच्चे को नहीं, सिंपल है भाई। आगे है उत्तराखंड की झील कौन कौन सी है? तो उत्तराखंड माने क्या है? उतरना, किसी गड्ढा में उतर जाइएगा उसे बोलते हैं ताल में, ठीक है। कोई जहाज को लाना है तो देखेंगे यहाँ पर ताल है तो ताले में उतर जाइएगा, ठीक है। तो उतर माने उतरना, कहाँ पर? ताल में। तो जहां भी ताल शब्द आ गया वो सब झील जो होगी उत्तराखंड की झील होगी। जहां पर भी ताल देखने को शब्द आ गया वो सब उत्तराखंड की झील होती हैं। जैसे नैनीताल, सात ताल, देवताल, छिया ताल, खुरपा ताल और है रूपकुंड। क्या है? रूपकुंड। इसको भैया बोलते हैं रूपकुंड को कंकाल झील बोलते हैं। कहां पर है? उत्तराखंड में। क्या है? रूपकुंड। कुंड आ रहा है, थोड़ा सा ध्यान देना है, ताल और कुंड में एक ही बात है, थोड़ा सा समझ जाइएगा, ठीक है। इसी को बोलते हैं हम लोग कंकाल झील। क्या बोलते हैं? कंकाल झील। इस रूपकुंड में लिखा है रूप, रूप माने क्या होता है? आदमी का एक रूप होता है ना, तो कंकाल है, उसमें कंकाल बहुत सारे देखने को मिलता है, इसलिए बोलते हैं उसको कंकाल झील, ठीक है। उत्तराखंड की झील याद हो गया होगा, कोई दिक्कत किसी बच्चे को नहीं। अब थोड़ा सा इधर देख लेते हैं, इधर क्या है? सूरज ताल झील और चंद्र ताल झील, रामगढ़ ताल झील। यहाँ पर हम बोले हैं जहां पर ताल आएगा वो उत्तराखंड की होगी, मगर ये तीन गो कंफ्यूजन वाला है भैया, इसको आप लोग याद कर लीजिएगा। कैसे याद करेंगे? देखिए लिखा है सूरज ताल झील, चंद्र ताल झील, ठीक है, कहां पर है? हिमाचल प्रदेश में। तो हिम के आंचल में क्या होता है, आप वहां से सूरज और चांद बहुत नजदीक होता है हिम के आंचल में। देखें हिमाचल प्रदेश भारत के यहाँ पर है भैया, ठीक है, तो हिमाचल प्रदेश यहाँ पर है आपके आसपास, ठीक है। तो हिमाचल में हिम के आंचल में, मतलब पहाड़ी इलाका है, उसके हिम देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर आप देख रहे होंगे सूरज हो गया, चांद हो गया, ये सब पहले देखने को मिलता है, ठीक है, नजदीक दिखता है भाई यहाँ से। तो सूरज ताल बोलेगा, चंद्र ताल बोलेगा तो हिमाचल प्रदेश। दो चीजें याद करना है आपको, क्या है? सूरज ताल, सूरज माने सूर्य भगवान की बात कह रहा है भैया, एक है चंद्रमा माने चंद्र ताल, ठीक है। तो दो चीजें हिमाचल प्रदेश में है। तीसरा ताल क्या है? रामगढ़ ताल झील, कहां पर है? उत्तर प्रदेश में आपके। तो रामगढ़ ताल बोलेगा तो उत्तर प्रदेश, तो राम जी की जन्म स्थान कहाँ है? उत्तर प्रदेश में है, तो रामगढ़ ताल भी आपके उत्तर प्रदेश में है। ये तीन चीज आपको याद रहेगा तो ताल वाला कंफ्यूजन नहीं होगा। और कोनो ताल आएगा तो मार देंगे आपका उत्तराखंड। ठीक है, सूरज कुंड बोलेगा तो हरियाणा में हो जाएगा। ठीक है, इस बात को ध्यान दीजिएगा। सूरज ताल झील बोलेगा तो हिमाचल प्रदेश। आइए आगे है चोलामू झील, कहाँ पर है? सिक्किम में। क्या है? चोलामू, मतलब यहाँ शब्द है चोलामू माने चोली। क्या शब्द है? चोली। और चोली में आदमी सिक्का रखता है। बहुत सारे गांव की औरतें जो होती हैं देखे होंगे, रखती हैं सिक्का, सिक्का चोली में रखती हैं, तो चोली से हो जाएगा चोलामू झील सिक्किम में। ठीक है, आपने कभी-कभी देखा होगा, ये सब घटनाएं चलती रहती हैं आपके क्षेत्रों में भी। आगे है लोकटक झील, कहाँ पर है? मणिपुर में। लोकटक झील मणिपुर में, तो लोक जो है यहाँ पर लिखा है मणि, ठीक है, क्या लिखा है? मणि। अब मणि को आदमी देखता रहता है कैसे? लोग जो है, लोग जो है, लोग टकटक देखते रहते हैं, टकाटक देखते रहते हैं, टकाटक टकाटक। ठीक है, तो लोग जो है देखते रहते हैं टकाटक, किसको? मणि को देखते रहते हैं लोग टकाटक। तो क्या है? लोकटक झील मणिपुर में है। लोकटक झील मणिपुर में है। पूर्वोत्तर क्षेत्र की सबसे मीठे पानी की झील क्या है? लोकटक झील है। ठीक है, याद रहेगा। मतलब जो आठ राज्य हैं पूर्व क्षेत्र के, उनके जो हैं आपके सबसे अधिक मीठे पानी की झील कौन सी है? लोकटक झील है। इस झील में क्या है? केबुल लामजाओ एक नाम जो है तैरता हुआ क्या है? राष्ट्रीय पार्क है। क्या है? केबुल लामजाओ जो है इस झील के अंदर जो है तैरता हुआ राष्ट्रीय पार्क है। क्वेश्चन पूछता है, बहुत ही वीआईपी है। ठीक है, तो मणिपुर में स्थित है, तो मणि के ऊपर भी मणि चमकती रहती है, तैरती रहती है। ठीक है, ठीक है, कह सकते हैं, तो उसमें हम याद कर सकते हैं, कोई दिक्कत किसी बच्चे को नहीं दिक्कत है। आगे है साथियों महाराष्ट्र। महाराष्ट्र की जो झील है वो है कौन सी? लोनार झील। लोनार झील लिखा है महाराष्ट्र। अपने राष्ट्र को महा बनाना है, राष्ट्र को क्या बनाना है? महान बनाना है, तो लोन लेना पड़ेगा, लोन लेना पड़ेगा, लोन लेना पड़ेगा। तो लोन से लोनार झील जो है कहाँ पर है? महाराष्ट्र में है। सिंपल है, याद कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। इसमें जो है इसका जो निर्माण जो हुआ था, कैसे हुआ था? उल्का पिंड के पृथ्वी पर टकराने के कारण इस झील का निर्माण हुआ था। क्वेश्चन पूछता है। ठीक है, तो जैसे पृथ्वी पर उल्का पिंड कोई आके गिरा और जो है धरती दब गई, ठीक है, धरती दब गई, वहां पर पानी जम गया, तो ये जो झील हो गई आपकी है, उसका नाम क्या है? लोनार झील है। क्वेश्चन पूछ सकता है, जो इनका पॉइंट है आजकल क्वेश्चन उन पॉइंटों से पूछता है। आगे देखते हैं पेरियार झील, अष्टमुदी झील और वेम्बनाड झील कहाँ पर है? केरल राज्य में। कहाँ पर? केरल में। तो पेरियार जानते हैं, पेरियार नदी है, ठीक है, कहाँ पर पड़ती है? केरल में, कह सकते हैं, सिंपल है। या कह सकते हैं केला, आ केला खरीदना है भैया तो पे करना पड़ेगा पैसा, ठीक है। केला खाए हैं, केला खाए होंगे तो आप जानते होंगे ऐसा केला होता है, ठीक है, तो केला खरीदना है तो पैसा पे करना पड़ता है, तो पे से हम कह सकते हैं पेरियार झील केरल में स्थित है। आगे है अष्टमुदी झील। अष्टमुदी, अष्ट माने क्या होता है? आठ, मतलब आठ केला वाला। ठीक है, आठ केला खरीद लीजिए खाने के लिए भैया। अष्टमुदी मतलब इसका जो मूड जो होता है कैसा होता है? अष्टमुदी जैसा होता है केले का मुख। ठीक है, तो कह सकते हैं। आगे है बेम्बनाड झील, कहाँ पर है? केरल में। कहाँ पर? बेम्बनाड झील केरल में लिखा है। बेम्बनाड में हम कह सकते हैं कि बेम्बनाड मने बेम्बन कह सकते हैं, बम कह सकते हैं, बम तो केले जैसा बम कोई बना लिया है कह सकता है आदमी, तो बेम्बनाड झील केरल राज्य में स्थित है, ऐसे कह सकते हैं। बेम्बनाड में कह सकते हैं बम्बू कर देना, नहीं आदमी कहता है बम्बू कर देंगे, तो केला डाल देना, बम्बू कर देगा। ठीक है, तो वही है बेम्बनाड, बम्बू कर देगा, बम्बू कर देंगे। तो बेम्बनाड झील केरल में स्थित है, तो केरल राज्य में स्थित है बेम्बनाड झील। ठीक है, याद हो रहा है। आगे है साथियों कलेरू झील आंध्र प्रदेश में, कोलेरू झील आंध्र प्रदेश में, पुलिकट झील आंध्र प्रदेश तमिलनाडु में, चिल्का झील उड़ीसा में। ठीक है, यहाँ लिखा है कोलेरू झील, कोलेरू माने कोलेरू माने काल करना, किसी को काल करना है तो अंधा आदमी मोबाइल पर कॉल करना होगा किसी को, ऐसे टिपना होगा मोबाइल पे तो कॉल नहीं कर पाएगा। ठीक है, तो अंधा नहीं कर पाता है। आप देखे होंगे तो ऐसे अंधा आदमी जो है कॉल नहीं कर पाएगा, किसी को फोन जो है नहीं लगा पाएगा। तो कोलेरू मने काल करना है, और काल अंधा आदमी नहीं कर पाता है, ऐसे कह सकते हैं याद करने के लिए। आगे है पुलिकट झील जो है आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु के बॉर्डर पर स्थित है, अतः आंध्र प्रदेश में चौरासी परसेंटेज पड़ता है और तमिलनाडु में सोलह परसेंटेज पड़ता है। किसी किसी किताब में इस झील का जो नाम जो है तमिलनाडु में देता है, कभी कभी आंध्र प्रदेश में देता है, तो कंफ्यूजन नहीं है। ठीक है, ऑप्शन के हिसाब से लगाना है। यदि दोनों ऑप्शन में आता है तो आपको इसी को लगाना है। एक साथ दोनों ऑप्शन देता है कि ए दो, ए और बी दोनों सही होगा तो दोनों में लगाना है। यदि ऑप्शन में आंध्र प्रदेश नहीं है तो तमिलनाडु पर लगाना है। ठीक है, पुलिकट झील कहाँ लिखा है? पुलिकट माने क्या है? पुल जो है कट गया। कैसे कट गया? आप देखे होंगे भारत का नक्शा, ये है भारत का नक्शा भैया। ठीक है, यहाँ पर आप देखेंगे ये है आपका आंध्र प्रदेश और ये है आपका तमिलनाडु। ठीक है, तो इसी बॉर्डर पर स्थित है आपका पुलिकट झील। क्या है? पुलिकट झील यहीं पर स्थित है। तो ये क्या है? पुलिकट का यहाँ कट गया है। क्या है? पुल जो है कट गया है। तो एक पुल था वो कट गया है, तो पुलिकट झील इन दोनों के बॉर्डर पर स्थित है। पुलिकट झील, तो पुल कट गया। ठीक है, ऐसे हम याद कर सकते हैं। किसी दिक्कत, किसी बच्चे को कोई दिक्कत नहीं।
आगे देखिएगा, लिखा था बेम्बनाड झील। बेम्बनाड झील जो है, ये जो है यहाँ पर थोड़ा सा इसकी चीज समझ लीजिए। बेम्बनाड झील जो है भारत की सबसे लंबी झील है। यहाँ केरल, केरल राज्य में स्थित है बेम्बनाड झील। ये भारत की सबसे लंबी झील बोलेगा, लंबी मतलब लंबाई में सबसे बड़ी झील कौन सी है? बेम्बनाड झील। बेम्बी मैंने बम्बू डाल देना, मतलब बॉस जो बांस होता है, बांस, इसको बांस से भी याद कर सकते हैं हम, बांस, ठीक है। तो बेम्बनाड, ठीक है। बांस पर आदमी केला का पत्ता भी चढ़ाता है, केला के ऊपर लगा के बांस को रखता है, ऐसे भी कर सकते हैं, जैसे आपको याद करना है, ठीक है। ये बांस के जैसा दिखता है ना, बहुत लंबा है, ठीक है। तो सबसे लंबी झील भारत की बेम्बनाड झील है। कलेरू झील बता दिए हैं, समझ में आ गया। अंधा आदमी आंध्र प्रदेश, पुलीकट, ये दोनों के बॉर्डर पर स्थित है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्वेश्चन बनता है। आगे है साथियों चिल्का झील। चिल्का झील कहाँ पर है? उड़ीसा में स्थित है। कहाँ पर? उड़ीसा राज्य में स्थित है। लिखा है चिल्का, तो चील और कौवा जो होते हैं क्या होते हैं? उड़ते रहते हैं। चील कौवा उड़ते रहते हैं, तो उड़ने से हम याद करेंगे उड़ीसा राज्य में कौन सी झील है? चिल्का झील है। उड़ीसा राज्य में स्थित है आपकी चिल्का झील भैया, यहाँ पर है उड़ीसा और यहीं पर है आपकी चिल्का झील। चिल्का झील क्या है? एक, एक लैगून झील है। और चिल्का झील भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की तटीय झील है। खारे पानी की सबसे बड़ी तटीय झील जो है चिल्का झील है। याद रहेगा, ठीक है, याद रहेगा। अच्छा क्वेश्चन है। सबसे बड़ी तटीय झील बोलेगा तो आपकी चिल्का झील, ठीक है। तटीय माने तट पर स्थित है। ये तट जो है ना, ये भारत का तट जो है यहाँ पर ये तटीय झील है। तो खारे पानी की सबसे बड़ी तटीय झील बोलेगा तो चिल्का झील, ठीक है। क्वेश्चन कराएंगे आपको, अभी समझ में आ जाएगा कौन सबसे अधिक खारे पानी की झील है, कौन सबसे अधिक मीठे पानी की झील है। तो चील कौआ उड़ते रहते हैं तो उड़ीसा में, याद हो गया। अब बोला है क्वेश्चन कि ये लैगून झील है, तो लैगून झील होती क्या है इसके बारे में थोड़ा सा यहाँ पर समझ लेते हैं। एक होती है गोखुर झील, एक होता है लैगून झील। तो जिस झील की आकार जो है एक गो, गौ माने कहता है गो खुर, मतलब कि गाय के खुर के आकार की जिसकी झील की आकृति होती है उसको बोलते हैं गोखुर झील। क्या बोलते हैं? गोखुर झील। और जो लैगून झील होती है यह समुद्र के किनारे से, मतलब समुद्र के द्वारा बनाई गई झील जो होती है उसको बोलते हैं लैगून झील। कभी-कभी क्वेश्चन पूछ लेता है, यह भी क्वेश्चन पूछ लेता है भाई कि समुद्र के किनारे या समुद्र के द्वारा बनाई गई झील जो होती है कैसी होती है? लैगून झील होती है। ये हमेशा खारा पानी की झील ही होगी, ठीक है, क्योंकि समुद्र से खारा पानी यहाँ पर फेंकता है, पानी समुद्र लहर मारता है, पानी इसमें भर जाता है, कुछ कचरा यहाँ पर इसके मुहाने पर इकट्ठा कर देता है, जिससे क्या होता है पानी इधर नहीं जा पाता है, एक प्रकार की झील बन जाती है। तो यही है आपकी लैगून झील।
ठीक, कोई दिक्कत नहीं। अब देख लेते हैं तेलंगाना, मतलब हैदराबाद की झील कौन सी है? हुसैन सागर झील कहाँ पर है? हैदराबाद में, तेलंगाना राज्य में। कहाँ पर? तेलंगाना। क्वेश्चन भूल जाइए, आंध्र प्रदेश, ठीक है, क्योंकि आंध्र प्रदेश से अलग हो गया है। पहले इसका आंसर था हुसैन सागर झील कहाँ पर है, तो आदमी टिक देता था आंध्र प्रदेश में, लेकिन नहीं, अब कहाँ पर टिकना है? इसको टिकना है तेलंगाना में। कहाँ पर? तेलंगाना। लिखा है हुसैन सागर, हुसैन सागर, हुसैन माने हंसना, यहाँ लिखा है गाना, हंसते हुए गाना, ठीक है। तो हुसैन सागर तेल लगा के कोई गाना गा रहा था तो आदमी सब हंस रहे थे, हंस रहे थे, तो हुसैन सागर तेलंगाना में है। कहाँ पर? हैदराबाद में। कहाँ पर? वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन, ये भी आ सकता है कहाँ पर है, तो हैदराबाद में। कहाँ पर? हैदराबाद में, ठीक है, याद रहेगा, कोई दिक्कत नहीं है। आगे है राजस्थान की झील। राजस्थान की झील कौन कौन सी है? देखिए थोड़ा सा यही चीज है, राजस्थान की झील, कोई दिक्कत नहीं है, बहुत सिंपल है भाई। राजस्थान में क्या होता है? राजा वाला स्थान, मतलब जहां पर राजा रहते थे, मतलब राजा की जय जय बोला जाता था, वही है राजा का स्थान। तो यहाँ पर जहां भी राजा वाला चीज आएगा वो झील जो होगी राजस्थान से होगी। जैसे लिखा है राजसमंद, मतलब राजसमंद राजा की है। जयसमंद तो राजा की जय जय हमेशा बोली जाती है, या कह सकते हैं राजस्थान की जो राजधानी है जयपुर है, तो जय से भी जयसमंद याद कर सकते हैं। दो चीजें आपको आसानी से याद हो गई, कोई दिक्कत नहीं है। आगे है फतेह सागर, और राजा की हमेशा फतेह होती थी, जीत होती थी। फतेह सागर हमेशा राजा जाता था कहीं लड़ाई करने, हमेशा फतेह उसकी हासिल होती थी। तो फतेह सागर झील जो है आपकी कहाँ पर है? राजस्थान में है। अब फतेह सागर ताल बोलेगा तो उत्तर प्रदेश में पड़ता है, कहाँ पर आप जानते हैं? बताइएगा, बताइएगा कमेंट में भैया, ठीक है, पढ़ा चुके हैं। आगे है डिडवाना झील और सांभर झील और पिछौला झील। अब देखिए भैया दो चीजें पहले तो यहाँ पर पकड़ लीजिए, सांभर और पिछौला। राजस्थान में राजा के पास पैसा होता है तो वो सांभर ओवर खरीबे करेगा, इडली सांभर, या लिखा है सांभर, तो सांभर झील कहाँ पर? राजस्थान में। अब पिछौला माने छोला, पीछे वाला छोला खाता है राजा, ठीक है, तो पिछौला झील, पिछौला माने छोला। जो राजा होता है उसके पास क्या होता है भैया? पैसा होता है, तो पैसा होगा तो सांभर खाएगा, इडली खाएगा, ठीक है। तो सांभर झील बोलेगा तो कहाँ पर है? राजा खाता है सांभर, ठीक है, तो कहाँ पर? राजस्थान में। सांभर या लिखा है पिछौला माने छोला, तो सांभर और छोला जो है कौन खाता है? राजा लोग खाते हैं, उनके पास पैसा होता है, तो हो जाएगा आपका पिछौला, छोला माने छोला, तो हो जाएगा पिछौला झील आपके राजस्थान में है। और है डिडवाना, मतलब डिडवाना में क्या है? डंडा, तो जो राजा होते हैं डंडा लेके घूमते रहते हैं भैया, तो हो जाएगा डिडवाना झील, सांभर झील, पिछौला झील आपके राजस्थान में है।
आगे है सांभर झील, और सांभर झील में क्या होता है? सांभर खाए हैं, इडली सांभर होता है, ठीक है, तो उसमें क्या पड़ता है? नमक पड़ता है, नमक, नमक पड़ता है, नमक। तो नमक माने क्या हो गया? खारा। तो सांभर झील जो है राजस्थान की खारे की झील है, खारे पानी की झील है। तो कह सकते हैं सबसे अधिक खारा जो झील है भारत में, सबसे अधिक खारा जो है वो कौन सी झील है? सांभर झील है। सबसे बड़ी भारत की खारे पानी की झील कौन सी है? तो आपकी चिल्का झील है। सबसे बड़ी खारे पानी की झील चिल्का झील। सबसे खारा या नमकीन झील कौन सी है? सांभर झील। ठीक है, याद करने के लिए, या बड़ी बोलेगा तो आपका पहला नंबर पे है, दूसरा पर सांभर झील है। याद रहेगा, कोई दिक्कत कंफ्यूजन नहीं है। अभी हम आपको बताते हैं कैसे। ठीक है, स्थलीय झील बोलेगा तो सांभर झील, ठीक है, अंतःस्थलीय बोलेगा तो सांभर झील, और तटीय बोलेगा तो चिल्का झील। पहला पर सबसे बड़ी झील आपकी चिल्का झील, दूसरा पर आपकी सांभर झील। सबसे अधिक खारा मतलब सांभर है। ठीक है, याद रहेगा, क्वेश्चन कंफ्यूजन नहीं होना। आइए देखते हैं, यहाँ पर देखिएगा सबसे पहले क्या कहता है क्वेश्चन कि भारत की मीठे पानी की सबसे बड़ी झील कौन सी है? बुलर झील। जम्मू कश्मीर की जो झील है बुलर माने गुलर, और गुलर जो है खाते हैं मीठा मीठा लगता है, तो सबसे अधिक मीठे पानी की झील कौन सी है? बुलर झील। आगे है भारत की खारे पानी की सबसे बड़ी झील कौन सी है? खारे पानी की सबसे बड़ी झील क्वेश्चन पूछेगा तो चिल्का झील। ठीक है, चिल्का झील खारे पानी की भारत की सबसे बड़ी झील है। ठीक है, और दूसरा नंबर पर कौन सी झील है? आपकी सांभर झील है। ठीक है, याद रहेगा। अब जो है बोलता है क्वेश्चन यदि कि भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की अंतःस्थलीय झील, अंतःस्थलीय बोल देगा, अंतःस्थलीय माने बॉर्डर पर नहीं, मतलब कि जलीय स्तर के इस इधर आसपास नहीं हो, अंतरस्थलीय। ठीक है, तो आपका हो जाएगा आपका राजस्थान की सांभर झील पहले। ठीक है, अंतःस्थलीय बोलेगा तो। और भारत की सबसे बड़ी लैगून झील कौन सी है? तो आपकी चिल्का झील। ठीक है, ये लैगून झील है। और यदि बोलता है भारत की सबसे लंबी झील बोलेगा, लंबी माने लंबा, लंबा क्या होता है? बांस होता है, तो बांस माने बेम्बनाड झील। बेम्बनाड झील भारत की सबसे लंबी झील है बेम्बनाड झील। कहाँ पर पड़ती है? केरल राज्य में पड़ती है, केरल में। ठीक है, केरल में बेम्बनाड झील। आगे है भारत की सबसे ऊंचाई पर झील कौन सी है? भारत के सबसे ऊंचा पर कौन सी झील है? तो ऊंचा पर क्या होता है? चोली। तो चोली से चोला।
क्या है? चोलामू झील जो है भारत की सबसे ऊंचाई पर स्थित झील है। आगे है कि भारत की सबसे बड़ी कृत्रिम झील कौन सी है? तो गोविंद बल्लभ पंत सागर भारत की सबसे बड़ी कृत्रिम झील है। तो इन क्वेश्चन को कम से कम आप एक बार पढ़ लीजिएगा, एक क्वेश्चन पूछ सकता है आपके एग्जाम में। एक क्वेश्चन और है कि भारत की सबसे अधिक खारी झील कौन सी है, मतलब भारत की सबसे अधिक नमकीनी झील कौन सी है? तो आपकी सांभर झील। सबसे खारे पानी की सबसे बड़ी झील बोलेगा तो चिल्का झील। ठीक है, याद रहेगा, कोई दिक्कत नहीं है, कंफ्यूजन नहीं होना है भैया। ठीक है, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक जरूर करिएगा। Thank you, धन्यवाद, जय हिंद।